नाम पे आजकल सोहर भी काफ़ी वायरल हुआ है।
वो सब बात की बातें हैं, नो कमेंट्स।
सर मैं सर मैं।
सब बात की बातें हैं, नो कमेंट्स। सब बात की बातें हैं, नो कमेंट्स।
पवन सिंह ने बुलाया तो हाफ पैंट में भी भागकर उनके बुलावे पर आऊँगा, ऐसा कहना है खेसारी लाल यादव का। ये इसी इंटरव्यू में कहा गया है जिस इंटरव्यू में खेसारी लाल यादव ने पवन सिंह को अंकल कहा था और इसी इंटरव्यू में खेसारी ने ये भी कहा था, जो कि चीज़ें वायरल नहीं हुई, उन्होंने ये कहा कि पवन सिंह बड़े हैं इसलिए अगर वो मुझे बुलाते हैं, मेरे साथ मंच साझा करते हैं तो मैं दौड़ते हुए आऊँगा, सफारी सूट का इंतज़ाम भी नहीं करूँगा, मैं तो हाफ पैंट में ही भागते हुए चला आऊँगा। भोजपुरी में वो मुझसे पहले आए हैं, उनसे पहले मनोज तिवारी, रवि किशन और निरहुआ आए हैं, इन सभी का सम्मान करता हूँ। आगे अपनी बातों को रखते हुए खेसारी लाल यादव ने ये भी कहा कि उनके साथ मैं खुद भी मंच साझा करना चाहता। यहाँ पर जो ये सारी बातें लोगों की सुनी जाती है तब ये कहा जाता है कि खेसारी लाल जो है वो पवन सिंह से दोस्ती चाहते हैं और दोस्ती की शुरुआत भी पहले वही करना चाहते हैं। खेसारी लाल यादव के इस बयान पर आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।